हिंदू नववर्ष Vikram Samvat 2081 की शुरुआत होने जा रही है। इस दिन से ही Chaitra Navratri भी आरंभ होती है। इस नवसंवत्सर 2081 को कालयुक्त नामक संवत्सर के रूप में जाना जाएगा। करीब 30 वर्षों बाद नववर्ष की शुरुआत शुभ राजयोगों में होगी। 9 अप्रैल को हिंदू नववर्ष Vikram Samvat 2081 का पहला दिन होगा और इस दिन अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और शश राजयोग का संयोग बन रहा है। इस बार Vikram Samvat 2081 के राजा मंगल होंगे और मंत्री शनिदेव होंगे। सेनापति का कार्यभार शुक्र संभालेंगे और संवत्सर के वाहन बैल होगा। ऐसे में पूरे साल शनि और मंगल का प्रभाव बना रहा है। नया हिंदू वर्ष चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से होती है और सभी व्रत त्योहार हिंदू कैलेंडर की तिथियों के आधार पर ही मनाया जाता है। इस बार नया हिंदू नववर्ष Vikram Samvat बहुत ही खास रहेगा। Gudi Padwa के दिन ये उपाय किए जा सकते हैं। सुबह तेल लगाकर स्नान करें, पंचांग सुनें, नीम के पत्तों का चूर्ण बनाकर उसमें नमक, हींग, जीरा, काली मिर्च, अजवाइन और मिश्री डालकर सेवन करें। घर में घट स्थापना और व्रत रखें। सुबह पूजा के बाद घर में गंगाजल छिड़कें। बजरंग बली को प्रसन्न करने के लिए गुड़ में चमेली का तेल मिलाकर भोग लगाएं। हरिद्रा के दाने डालें। चावल का दान कराएं। गणेश मंदिर जाएं। Gudi Padwa के दिन हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाएं। अपनी दुकान या व्यावसायिक स्थल के मुख्य द्वार के दोनों तरह चुटकी भर हल्दी डाल दें। अगर व्यापार में बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं, तो Gudi Padwa के दिन घर की कन्या से साबुत चावल किसी जरूरतमंद को दान करवाएं। Gudi Padwa के दिन घर की सफाई करके, तोरण लटकाकर, रोशनी बढ़ाकर, पूजा कक्ष को सुंदर बनाकर, फर्नीचर का नया टुकड़ा खरीदकर, ताज़े फूलों का उपयोग करके और पेंट का ताज़ा कोट देकर घर को सजाया जा सकता है। Gudi Padwa के दिन प्रसाद के रूप में ये चीजें बनाई जाती हैं: पूरी और श्रीखंड, पुरान पोली, रसगुल्ला या गुलाब जामुन, सूजी का हलवा, फल। Gudi Padwa के दिन गुड़ी बनाई जाती है। गुड़ी को अच्छी तरह से बांधकर और उस पर सुगंध, फूल और अगरबत्ती लगाकर गुड़ी की पूजा करनी चाहिए। फिर दूध, चीनी, पेड़े का प्रसाद, हरिद्रा के दाने डालें। Gudi Padwa वाले दिन आपकी दुकान या जिस जगह पर आप व्यापार करते हैं उसके मुख्य द्वार के दोनों तरफ हरिद्रा के कुछ दाने डाल दें।
ये उपाय करने से आपके घर में अचानक ही धन आगमन शुरू हो जाएगा। चावल का दान कराएं। अगर आपके व्यापार में अनावश्यक रूप से बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं, तो Gudi Padwa के दिन घर की किसी छोटी कन्या से एक कटोरी साबुत चावल किसी निर्धन व्यक्ति को दान करवाएं, लाभ मिलेगा। गणेश मंदिर जाएं। Gudi Padwa के दिन गणेश मंदिर जाकर भगवान गणेश को पांच सुपारी और इक्कीस दुर्वा अर्पित करें। ये उपाय करने से पूरे वर्ष आपको धन की कमी नहीं होगी। पूजन के लिए साधक नई चौकी या वेदी पर सफेद रंग का वस्त्र बिछाएं और उस पर हल्दी या केसर से अष्टदल कमल बनाएं। इसके बाद कमल के मध्य में ब्रह्मा जी की मूर्ति स्थापित करें। ऐसा करने के बाद सबसे पहले गणेश जी की पूजा करें और फिर 108 बार ओम ब्रह्मणे नमः मंत्र का जाप करें और विधि विधान से ब्रह्मा जी की पूजा करें। Gudi Padwa के दिन पंचांग श्रवण को भी बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। नए वर्ष के राजा, मंत्री, सेनाध्यक्ष आदि का नाम सुनने से तथा वर्षफल का श्रवण करने से विशेष लाभ मिलता है। Gudi Padwa के दिन नीम के पत्ते का चूर्ण बनाकर उसमें नमक, हींग, जीरा, काली मिर्च, अजवाइन और मिश्री डालकर सेवन किया जाता है। ऐसा करने से साल भर व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा होता है और शारीरिक पीड़ा भी दूर हो जाती है। चैत्र मास की प्रतिपदा तिथि के दिन Chaitra Navratri की शुरुआत भी होती है, इसलिए इस दिन घर में घट स्थापना और व्रत भी रखा जाता है। मान्यता है कि Chaitra Navratri में मां दुर्गा की उपासना करने से व्यक्ति को समृद्धि, सुख एवं ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है।